नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है, अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के प्लेटफॉर्म, टीचर्स फैमिली का प्लेटफॉर्म jaiswal coaching center पर। दोस्तों बात करेंगे मनोविज्ञान फिजिकोलॉजी का गोल्डन चांस है दोस्तों, गोल्डन वीडियो होने वाला है, क्योंकि ये 20 महत्वपूर्ण ऐसे प्रश्न हैं जिसमें आपका सिलेक्शन टिका हुआ है दोस्तों, या सिलेक्शन इंपॉर्टेंट होता है। कितना भी पढ़ लें, जब तक आप मनोविज्ञान फिजिकोलॉजी के प्रश्न जो इंपॉर्टेंट पूछे जाते हैं किस सिलेबस के आधार पर, क्योंकि यहाँ पे सिलेबस आपका नहीं रहता। मनोविज्ञान के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, उस टॉपिक पे बात करेंगे। ये 20 प्रश्न उसी टॉपिक पर हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सभी शिक्षक मेरे भावी अध्यापक अध्यापिकाएं, वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों। मनोविज्ञान की एक और हमने लगभग 3 से 4 क्लास कंप्लीट कर लिए हैं, तो आई बटन पे लिंक आएगा, आप पिछली क्लासेस भी देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं मनोविज्ञान के top 20 question by Jaiswal coaching centre. तो देखिए स्क्रीन पर क्या पहला प्रश्न स्क्रीन का दोस्तों क्या है, प्रश्न लाजवाब रहेगा। वर्तमान में मनोविज्ञान है दोस्तों, वर्तमान में प्रेजेंट टाइम में मनोविज्ञान क्या है? चेतना का विज्ञान है, व्यवहार का विज्ञान है, मस्तिष्क का विज्ञान है, या आपके आत्मा का विज्ञान है। तो वर्तमान में मनोविज्ञान जो होता है दोस्तों वह आपका व्यवहार का विज्ञान होता है। क्या होगा? व्यवहार का विज्ञान होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों, लाजवाब प्रश्न है, सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है सिलेक्शन की दृष्टि से और नॉलेज की दृष्टि से दोस्तों। अगला प्रश्न है, सोलहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या माना जाता था? सोलहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या माना जाता था? देखिए चार पांच प्रकार के बन सकते हैं। सोलहवीं सत्रह सत्रहवीं शताब्दी, फिर आपकी उन्नीसवीं शताब्दी, बीसवीं और इक्कीसवीं शताब्दी जो चल रही है आपकी, और अठारहवीं मैंने पहले भी आप लोगों को बता चुका है। ठीक है, तो सोलहवीं शताब्दी में मनोविज्ञान को क्या माना जाता था? देखिए दोस्तों, जब सत्रहवीं शताब्दी की बात आती है तो मन का विज्ञान, ठीक है, मन का विज्ञान जो कि बी ऑप्शन में है, तो यह सत्रहवीं शताब्दी में माना जाता था। और इसके जो मनोविज्ञान के, मन का विज्ञान के जो खोज है वह पोम्पोलॉजी है। ठीक है, इनके प्रवर्तक आपके पोम्पोलॉजी है मन के विज्ञान के। उन्नीसवीं शताब्दी की बात की जाती है तो यह आपका चेतना का विज्ञान कहलाता है, चेतना का विज्ञान, और इसके प्रतिपादक आप विलियम वुंट रहे हैं। और जब भी बात आपके बीसवीं और इक्कीसवीं सदी की बात की जाती है, इक्कीसवीं शताब्दी की बात की जाती है, तो इसमें आपके वाटसन, वुडवर्थ, थॉर्नडाइक और दोस्तों इसको क्या है, बीसवीं इक्कीसवीं सदी के व्यवहार का विज्ञान कहा जाता है। ठीक है, तो आपको ये हो जाएगा। आ, तो राइट आंसर क्या बना? सोलहवीं शताब्दी को मनोविज्ञान को क्या कहा जाता है दोस्तों? ये आपके आत्मा का विज्ञान कहा जाता है। नहीं, सोलहवीं शताब्दी में पूछा जाए तो आत्मा का विज्ञान, सत्रहवीं शताब्दी में मन का विज्ञान, और चेतना मस्तिष्क का विज्ञान हो गया। ठीक है, और इक्कीसवीं सदी में व्यवहार का विज्ञान माना जाता है। अगला प्रश्न देखेंगे, अगर आपके ये भी पूछा जाए कि वर्तमान में मनोविज्ञान को क्या माना जाता है तो आपका व्यवहार का विज्ञान, क्योंकि बीसवीं और इक्कीसवीं सदी आपकी वर्तमान में कहलाएगी। अगला प्रश्न देख लेते हैं दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। सभी मित्रों को, सभी शिक्षक बंधुओं को मेरा नमन है। अगले साल एक सरकारी सीट चाहिए दोस्तों, और इस सीट के लिए ही बहुत ही बेहतरीन क्लास चल रही है। जय हिंद दोस्तों, लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान कहा गया है। जो आपकी मनोविज्ञान है इसको चेतना का विज्ञान क्यों कहा गया है? यह चेतना का विज्ञान किस शताब्दी में कहा? अभी अभी प्रेजेंट पिछले क्वेश्चन मैंने बताया दोस्तों, क्या बताया दोस्तों? आत्मा का विज्ञान सोलहवीं शताब्दी में, सत्रहवीं शताब्दी में मन का विज्ञान, बीसवीं शताब्दी में आपने व्यवहार का विज्ञान बताया था, ठीक है। तो उन्नीस उन्नीसवीं शताब्दी में मैंने क्या बताया था? उन्नीस उन्नीसवीं शताब्दी में मैंने आपको बताया था दोस्तों, क्या बताया था कि मनोविज्ञान को चेतना का विज्ञान कहा गया है उन्नीसवीं शताब्दी में, और इसके प्रवर्तक आपके विलियम वुंट रहे हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, लाजवाब प्रश्न है शिक्षक भर्ती में, और मध्य प्रदेश का नंबर वन चैनल आप लोगों को प्यार और स्नेह से दोस्तों बन चुका है, और बहुत ही बहुत धन्यवाद सभी मित्रों को। अगला प्रश्न यह है, प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित की गई थी। जो प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला थी उसको स्थापित की गई किस सन में किया गया था? सभी लोग, आप लोग भी कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। तो प्रथम प्रयोगशाला या प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला, ये भी प्रथम प्रयोगशाला अलग बात होती है, लेकिन प्रथम फिजिकोलॉजी मनोवैज्ञानिक जो आपका प्रयोगशाला था, फिजिकोलॉजी जो लैब था, वह स्थापित किया गया, कब किया गया था देखिए। तो इसका राइट आंसर जान लेते हैं क्या होगा, 1879 में किया गया था, यानी पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, और इसके प्रवर्तक आपके विलियम वुंट रहे हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं, लाजवाब प्रश्न है। लाइक शेयर करना मत ठोकिएगा दोस्तों, लाइक शेयर करना मत चूकिएगा दोस्तों, जरूर कीजिएगा, क्योंकि आप लोग सभी लोग भावी अध्यापक, शिक्षक, शिक्षिकाएं हैं, टीचर्स फैमिली हैं, हम सब लोग शिक्षक हैं दोस्तों। प्रश्न यह है कि प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक माना जाता है, वुडवर्थ को माना जाता है, विलियम वुंट को माना जाता है, वाटसन को माना जाता है, स्किनर को माना जाता है। तो प्रयोगात्मक मनोविज्ञान का जनक किसे माना जाता है मेरे प्यारे मित्रों? देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जब भी दोस्तों आपके प्रयोगात्मक मनोवैज्ञानिक की बात की जाए, जनक अगर पूछ रहा है तो आपका विलियम वुंट हो जाएगा। अगर ये पूछा जाता ये किस शहर में, तो आपके जर्मनी में। कहाँ पर है भैया? जर्मनी सिटी हो जाएगी। किस सन में हुआ था? तो 1879 में हुआ था। प्रथम आपका फिजिकोलॉजी लैब यानी कि मनोविज्ञान के लैब जो हो अठारह एटीन नाइन सेवन में हुआ था, और प्रयोगात्मक मनोविज्ञान के जनक आपके विलियम वुंट माने जाते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, जन्म के समय शिशु के शरीर में हड्डियां कितनी होती? जब बच्चा जन्म लेता है, जब बच्चा जन्म लेता है, बच्चे का नवजात शिशु होता है, तो उस पर उसके शरीर में हड्डियां कितनी होती हैं? देखिए मैं दोस्तों बताना चाहता हूँ, शिशु जन्म लेता है यानी वह शिशु कैसे शैशवावस्था में होगा, यानी कि जीरो से पाँच तक की अवस्था आपकी शैशवावस्था कहलाती है। लेकिन जन्म, जन्म के समय जब भी शिशु होता है, सभी लोग जानते हैं लगभग तीन सौ आपके बच्चे या जन्म के समय शिशु के शरीर में हड्डियां होती हैं। अमूमन दो सौ सत्तर ऑप्शन होता है, दो सौ सत्तर प्लस होती हैं। अगर दो सौ सत्तर ऑप्शन है और तीन सौ भी है तो आपको तीन सौ में क्लिक करना है। अगर आपका तीन सौ ऑप्शन नहीं दो सौ सत्तर है तो दो सौ सत्तर में क्लिक करेंगे, और दो सौ सत्तर और तीन सौ है तो आपको तीन सौ में ही करेंगे, तीन सौ से अधिक नहीं होता है, ठीक है। फिर क्या होता है, बहुत से ऑप्शन ये रहता है कि ये धीरे धीरे क्या होती हैं, दो तीन हड्डियां आपस में जुड़ जाती है और एक बड़ी हड्डी मजबूत हड्डी का निर्माण करती है, इसलिए फिर बड़े में आपकी हड्डियां क्या है, कम हो जाती हैं, ठीक है, वयस्क में हड्डियां कम हो जाती हैं। तो राइट ऑप्शन हमका फोर्थ हो जाएगा। अगला, अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। लाजवाब प्रश्न अगला यह पूछा जा रहा है कि बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है। जो बालक होता है अपनी माँ को जो है कब से प्रारंभ, कब से पहचानना प्रारंभ कर देता है? तीन माह में, नौ माह में, आठ माह में, छः माह में। तो पिछले आपके प्रश्न में बताया था दोस्तों। सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो बालक अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ करता है तीन माह में। जब बच्चा तीन माह का होता है तो बालक जो होता है अपनी माँ को पहचानना प्रारंभ कर देता है। और एक और प्रश्न आता है कि बालक का पहला गुरु जो होता है उसकी माता ही होती है बच्चे की, और पहला विद्यालय जो होता है उस बच्चे का परिवार होता है, माता पिता, ठीक है, भाई बहन, जो भी दादा दादी, जो बालक का परिवार होगा वह उसका पहला विद्यालय कहलाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। सीखने का आदर्श काल माना जाता है। जो सीखने का आदर्श काल है दोस्तों वह किसे माना जाता है? शैशवावस्था व किशोरावस्था को, किशोरावस्था को, बाल्यावस्था को, शैशवावस्था को। तो सीखने का आदर्श काल जो माना जाता है वह सबसे बेहतर आपका कौन सा होता है? शैशवावस्था को माना जाता है, ठीक है दोस्तों। जीवन का आदर्श काल अगर पूछा जाता है यहाँ पे, ठीक है, जीवन का अगर पूछ लिया जाता है, ठीक है, अगर यहाँ पे पूछा जाता कि, ठीक है, सीखने की जगह आपका जीवन होता कि जीवन का आदर्श काल क्या होगा, तो आपको वह बाल्यावस्था होता, ठीक है। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है सीखने का आदर्श काल, तो वह आपका शैशवावस्था हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न लाजवाब है। सभी मित्रों को जय हिंद, इंकलाब जिंदाबाद। दोस्तों प्रश्न यह है, भारत में bal Vikas की शुरुआत कब हुई थी? दोस्तों भारत की बात की गई है, इंडिया में बात की गई है कि आपके भारत में जो है bal Vikas की शुरुआत कब की गई थी दोस्तों। तो ये आपके भारत में नाइनटीन थर्टी में की गई थी। बहुत से बच्चे क्या लगाएंगे, बी ऑप्शन लगा देंगे, ठीक है। ये भारत में शुरुआत नहीं की, सबसे पहले जो एटीन सेवेंटी नाइन जर्मनी में हुआ था, ठीक है। लेकिन bal Vikas की शुरुआत जो है आपके उन्नीस सौ तीस में भारत में हुई थी। भारत में कब हुई थी? उन्नीस सौ तीस में हुई थी।
विकास प्रारंभ होता है, शैशवावस्था में होता है, गर्भावस्था में होता है, बाल्यावस्था में होता है, आपकी किशोरावस्था में होता है। तो विकास प्रारंभ होता है मित्रों, विकास प्रारंभ होता है, कब होता है आपका विकास प्रारंभ? या दोस्तों शैशवावस्था, गर्भावस्था, बाल्यावस्था। देखिए मैं आपको बता देना चाहता हूँ, विकास जो गर्भावस्था से ही प्रारंभ हो जाता है। और ये होता है कि ज़्यादातर जो दोस्तों जब बच्चा के जन्म के समय जो है शिशु में सबसे पहले निर्माण क्या होता है गर्भ में, ठीक है। विकास तो गर्भावस्था से प्रारंभ हो जाता है, लेकिन सबसे पहला चरण या सबसे पहला विकास जो है गर्भावस्था में क्या होता है, तो बालक के सिर का होता है, ठीक है, बालक के सिर का होता है। और ये पूछा जाता है दोस्तों कि जो बॉयज और गर्ल होते हैं, ठीक है, बालक और बालिकाएं जो होती हैं, बॉयज और गर्ल, हम दो ऑप्शन लेंगे। बॉयज और गर्ल में देखिए जो स्टार्टिंग की बात की जाती है आपके, ठीक है, जो पाँच से बारह वर्ष की अवस्था होती है, ठीक है, पाँच से बारह वर्ष तक की अवस्था यानी बाल्यावस्था में जो है लड़कियां की लंबाई ज़्यादा बढ़ती है, गर्ल्स की लंबाई ज़्यादा बढ़ती है। और आपके शैशवावस्था में, शैशवावस्था में बॉयज़ की लंबाई ज़्यादा बढ़ती है, शैशवावस्था में बॉयज़ की लंबाई होती है, आपके बाल्यावस्था में गर्ल की लंबाई बढ़ती है, फिर आपका चेंज हो जाता है। जब आपका किशोरावस्था आता है यानी बारह से अठारह वर्ष आता है, तब फिर बॉयज़ की लंबाई जो है फिर ज़्यादा होती है लड़कियों की अपेक्षा, ठीक है। तो जो लड़कियों की लंबाई बॉयज़ से अधिक होती है वह होती है आपकी बाल्यावस्था में, यानी कि पाँच से लेके बारह वर्ष तक की अवस्था में, ठीक है। और इसके बाद जो पहले आपकी शैशवावस्था और किशोरावस्था में लड़कों की लंबाई ज़्यादा होती है लड़कियों की अपेक्षा, ठीक है। तो विकास प्रारंभ होता है और दो महीने में लगभग बच्चा जो होता है क्रिएटिविटी करने लगता है और ए, सारी चीज़ें मतलब उसके आँख, नाक, चांद, ये तो दो महीने में कितना चावल के जो दाने होता है उसके बराबर लगभग दो महीने में उसका जो आकार हो जाता है, ठीक है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या है। अगला प्रश्न है दोस्तों कि बालिकाओं की लंबाई किस अवस्था में बालकों से अधिक होती है, ठीक है। ये आप प्रश्न आ गया, मैंने आपको बताया भी था, अभी अभी डिटेल के साथ इसलिए बता दिया था क्योंकि ये प्रश्न आने वाला था। तो बालिकाओं की जो लंबाई है किस अवस्था में बालकों से अधिक होती है, तो मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको बाल्यावस्था बताया था, ठीक है दोस्तों। ये आपके दिख रहे होंगे, ये दो बॉयज हैं और दो ये गर्ल हैं, आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। ये ग्रुप बॉयज और गर्ल का ग्रुप दिया है। तो इसमें जो मैं आपको बताया था कि जब भी शैशवावस्था में क्या होता है, बॉयज की लंबाई, जो ये शैशवावस्था मान लीजिए बॉयज की लंबाई ज़्यादा होती है, ठीक है, और बाल्यावस्था में क्या होता है, गर्ल की लंबाई फिर ज़्यादा हो जाती है लड़कों की अपेक्षा। और फिर आपका किशोरावस्था के अंत में क्या होता है, गर्ल की अपेक्षा लड़कों की लंबाई फिर ज़्यादा हो जाती है। लेकिन यहाँ पे पूछा गया है कि बालिकाओं की लंबाई किस अवस्था में बालकों से अधिक होती है, तो आपके वो बाल्यावस्था हो जाएगा, राइट ऑप्शन नंबर थ्री हो जाएगा। ये बाल्यावस्था में लड़कियों की लंबाई ज़्यादा होती है, अदर में आपके लड़कों की होती है। अदर अवस्था जो है पहले और उसके समझ सकते हैं आप लोग। अगला प्रश्न देख रहे हैं, क्योंकि आप लोग सभी लोग अनुभव से युक्त हैं, अनुभव से पूर्ण हैं दोस्तों। प्रश्न यह है कि जन्म के समय नवजात शिशु होता है। जब बच्चा जन्म लेता है, जन्म के समय नवजात शिशु रोता है, किसके कारण बच्चा रोता है? जब जन्म लेता है, नवजात शिशु होता है तो वह रोता है, भय के कारण रोता है, वातावरण में परिवर्तन के कारण रोता है, या पीड़ा के कारण रोता है, या भूख के कारण रोता है। तो दोस्तों जब बच्चे का जन्म होता है, वह सभी लोग जानते हैं माँ के गर्भ में होता है, जब गर्भ से बाहर आता है धरती पर होता है, तो यह वातावरण में परिवर्तन के कारण क्या होता है, बच्चा जन्म के समय रोता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्या प्रश्न है दोस्तों। प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला स्थापित की गई। <clears throat> जो आपकी प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला है, आपकी फिजिकल लैब है, वह स्थापित किया गया था। ठीक है, कहाँ पर स्थापित किया गया था ये देख लेते हैं दोस्तों, बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है। देखिए ये दोस्तों आपके लिप्जिंग जर्मनी में स्थापित किया गया था। ठीक है, राइट ऑप्शन नंबर सेकंड होगा, प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला। ठीक है, फर्स्ट फिजिकोलॉजी लैब जो स्थापित किया गया था आपका लिप्जिंग जर्मनी में किया गया था। और कब किया गया था? सन 1879 में किया गया था। ठीक है, और किसके द्वारा किया गया था? विलियम वुंट के द्वारा किया गया था। तो आपकी ये राइट हो जाएगा आंसर। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सभी मित्रों को जय हिंद। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोग अभी तक वीडियो को जरूर लाइक किए होंगे, क्योंकि बेहतरीन क्लास है। यूट्यूब के शिक्षक भर्ती में इतिहास में पहली ऐसी क्लास आपको मिल रही होगी दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, बहुत अच्छा प्रेम और स्नेह के लिए। अध्यापक वही सफल होता है जो, देखिए जो अध्यापक होते हैं बच्चों को पढ़ाने में, देखिए बच्चों के पढ़ाने में ही सफल हो सकता है, तो वह कैसा अध्यापक सफल हो सकता है? बालकों की, जो बालकों को पहचानता हो अध्यापक, जो बालकों की रुचि को जानता हो, जो बालक का परिवार जानता हो, जो बालक के आदतों को जानता हो, देखिए वही अध्यापक सफल होगा दोस्तों जो बालक का या के या की बालक की रुचि जानता हो। जी हाँ दोस्तों, बालक की रुचि जानता हो, इंटरेस्टिंग जानता हो कि बालक का इंटरेस्ट क्या है, उसकी रुचि क्या है, वही अध्यापक सफल होता है। तो राइट ऑप्शन आपका सेकंड हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न लाजवाब प्रश्न है कि फिजिकोलॉजी यानी मनोविज्ञान शब्द सर्वप्रथम किसने दिया था? मनोविज्ञान फिजिकोलॉजी शब्द देने वाले सर्वप्रथम आपके वैज्ञानिक कौन से हैं? और स्क्रीन पर है दोस्तों, यही आपके वैज्ञानिक है, इनका नाम क्या है? जॉन डीवी है, रोडोल्फ है, स्किनर है या वाटसन है। स्क्रीन पर मैं इनकी पिक भी दिया हूँ और पिक भी दिया हूँ कि मनोविज्ञान शब्द के प्रथम देने वाले जो हैं शब्द इन्होंने मनोविज्ञान का दिया था सर्वप्रथम, तो ये आपकी कौन है? आपके रोडोल्फ हैं। सभी लोग नोट कर लेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। लाजवाब प्रश्न चल रही है, रोडोल्फ है, इनका पूरा नाम रोडोल्फ गाल का है। अब कब दिया था इन्होंने? 1590 में दिया था, यानी 1590 में दिया था। जय हिंद दोस्तों, लाइक शेयर करना मत भूलिएगा।
अगला प्रश्न लाजवाब प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा प्रश्नों को कि फिजिकोलॉजी के जनक किसे कहा जाता है दोस्तों? फिजिकोलॉजी के जनक किसे कहा जाता है? थॉर्नडाइक को कहा जाता है, महात्मा गांधी को कहा जाता है, विलियम जेम्स को कहा जाता है, विलियम वुंट को कहा जाता है दोस्तों। दोस्तों लाजवाब प्रश्न है, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों बेहतरीन प्रश्न लाजवाब है कि फिजिकोलॉजी के जनक किसे कहा जाता है दोस्तों? तो आपके विलियम जेम्स को फिजिकोलॉजी के जनक कहा जाता है दोस्तों। दो ऑप्शन आते हैं, अगर यहाँ पर आपका अरस्तु, देखिए दो नाम आते हैं आपके, एक अरस्तु आता है, अगर आपके ऑप्शन में अरस्तु दिया तो पहला जो आपका सिलेक्शन होगा, जो सही होगा अरस्तु होगा। फिजिकोलॉजी के जनक आपके विलियम जेम्स और आपके फिजिकोलॉजी हैं। अगर आपका अरस्तु है, अगर अरस्तु भी ऑप्शन में है, विलियम जेम्स भी है, तो आपको अरस्तु में करना है। अगर आपका अरस्तु ऑप्शन में नहीं है, विलियम जेम्स है, तो विलियम जेम्स करना है। समझ गए दोस्तों? चलिए दोस्तों फिर एक और है कि विलियम जेम्स ने आपके क्या बोलते हैं आपका एक दोस्तों प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी की एक बुक थी, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी की बुक है, प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी की बुक्स है, इनके जो आपके लेखक हैं ये विलियम जेम्स की है, ठीक है, विलियम जेम्स की प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी नामक पुस्तक इनकी विलियम जेम्स की है। सभी लोग नोट कर लेंगे। अगला प्रश्न है, मनोविज्ञान की उत्पत्ति हुई है। दोस्तों जो मनोविज्ञान है इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई है? समाजशास्त्र से हुई है, दर्शन शास्त्र से, शिक्षा शास्त्र से, या इनमें से कोई नहीं। तो मनोविज्ञान की जो उत्पत्ति हुई है दोस्तों वह आपके किससे हुई है? वह आपके दर्शन शास्त्र से हुई है। किससे हुई है? मनोविज्ञान की जो उत्पत्ति हुई है वह आपके दर्शन शास्त्र से हुई है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न क्या है दोस्तों? आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान का विकास जिस शताब्दी में हुआ। देखिए मैं आपको बताया था शताब्दी से चार महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं, सत्रहवीं, उन्नीसवीं, बीसवीं, इक्कीसवीं, सोलहवीं। सोलहवीं शताब्दी में आत्मा का विज्ञान होता है और इसके प्लेटो व अरस्तु हैं। सत्रहवीं शताब्दी में मन का विज्ञान होता है, चेतना मन का विज्ञान होता है, इसके आपके पेम्पोलॉजी है। उन्नीसवीं शताब्दी में चेतना का विज्ञान है और एक इसके आपके विलियम वुंट हैं। और बीसवीं इक्कीसवीं में आपके वाटसन, वुडवर्थ और थॉर्नडाइक व्यवहार का विज्ञान है, ठीक है, व्यवहार का विज्ञान में मैंने आपको अठारहवीं आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान का विकास किस जिस शताब्दी में हुआ मैं आपको क्या बताया था, आधुनिक की बात की गई है दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा बीसवीं सदी में, ठीक है। आधुनिक प्रेजेंट टाइम ये पूछा जाए, व्यवहार का विज्ञान पूछा जाए तो आपका क्या हो जाएगा, बीसवीं सदी में आ जाएगा, ठीक है, जिसमें वाटसन, वुडवर्थ, थॉर्नडाइक हो गए, तो right option number fourth option हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, दो प्रश्न और रह गए हैं, लाजवाब प्रश्न है कि शिक्षा मनोविज्ञान की देन है। दोस्तों शिक्षा मनोविज्ञान, ठीक है, किसकी देन है?
विषय वस्तु केंद्र केंद्रित शिक्षा की देन है, बाल केंद्रित शिक्षा की देन है, अध्यापक केंद्रित शिक्षा की या क्रिया केंद्रित शिक्षा की। दो ऑप्शन होता है, बाल केंद्रित या क्रिया अध्यापक केंद्रित हो सकता है या पहला हो सकता है। पहला और सेकंड लाइन आपके दो हैं, इनमें मैं कट कर दूंगा, दो में से कौन सही है फटाफट कमेंट के माध्यम जरूर बताएं। शिक्षा मनोविज्ञान की देन है तो सभी लोग जानते हैं बाल केंद्रित शिक्षा की देन है, राइट ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। अगला प्रश्न देख ले हैं, लाजवाब प्रश्न दिया है। जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों प्रश्न यह है, बेहतरीन प्रश्न है, व्यवहारवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन कब हुआ था? जो व्यवहारवाद का सिद्धांत है इसका प्रतिपादन कब हुआ था? आपके सन नाइनटीन वन में हुआ था, नाइनटीन ट्वेल्व में हुआ, नाइनटीन सिक्सटीन में हुआ या आपके नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में हुआ था। तो व्यवहारवाद के सिद्धांत का जो प्रतिपादन हुआ था वह कब हुआ था दोस्तों? राइट आंसर हो जाएगा आपका नाइनटीन वन में हुआ था, ठीक है, 1901 में हुआ था। व्यवहारवाद सिद्धांत का प्रतिपादक किसके, किसने किया था? तो आपके वाटसन ने किया था। सभी लोग नोट कर लेंगे किसने किया था दोस्तों, आपके वाटसन ने किया था। दोस्तों ये क्लास कैसी रही है, लाजवाब क्लास रही है। सब्सक्राइब करने के लिए बहुत ही बहुत बड़ा धन्यवाद। इस परिवार का हिस्सा बनने के लिए, शिक्षक में फैमिली में शामिल होने के लिए, शिक्षक के परिवार में शामिल होने के लिए सभी मित्रों का मेरा नमन है। सभी लोग राष्ट्र निर्माता में बहुत बहुत बड़ा योगदान होने वाला है दोस्तों आप लोगों का, क्योंकि आप लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं और अगले साल सरकारी सीट जरूर मिलेगी दोस्तों। सपना है, ये टारगेट है दोस्तों। मैं हमेशा कहता हूँ, मैं हमेशा अपने आप को मोटिवेट रखता हूँ और अपने जो परिवार के मेरे मित्र हैं उनको भी कोशिश करता हूँ। हमें किसी भी खास समय के लिए इंतज़ार नहीं करना चाहिए दोस्तों कि कब एग्ज़ाम डेट आए, ये आपका एग्ज़ाम डेट तो आ ही गया है, एडमिट कार्ड आए फिर हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे, नहीं, बल्कि अपने हर समय को खास बनाने की पूरी तरह से कोशिश करनी चाहिए दोस्तों। दोस्तों लाइफ में किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं करना कि जितना तुम सोचोगे ज़िंदगी उससे कहीं ज़्यादा तेज़ी से निकल रही है। तो जय हिंद सभी मित्रों को, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद सभी का।